हेलो दोस्तों, मैं हूं Ashok Sonagra, उपलेटा Gujarat से। दोस्तों, क्या पता है एफआईआई कहां पर निवेश करते हैं, एचएनआई हाई नेटवर्थ इन्वेस्टर वो कहां इन्वेस्ट करते हैं, वो उसका इन्वेस्ट करने का नजरिया क्या है, वो क्यों उस देश में इन्वेस्ट करते हैं, वो इस रीजन में क्यों इन्वेस्ट करते हैं, कौन सी इकोनॉमी में वो इन्वेस्ट करते हैं, उसका देखने का नजरिया क्या है। तो चलो आज हम उसकी बात करते हैं कि वो अगर चाइना में निवेश करते हैं, यूएस में निवेश करते हैं या हमारे इंडिया में आके निवेश करता है, उसका नजरिया वो किस चीज के नजरिए से वो इन्वेस्ट करते हैं। यस दोस्तों, हमें किसी भी देश की इकोनॉमी में अगर ग्रोथ है तो वो ग्रोथ को नजरिया देखकर वो निवेश करते हैं। लेकिन उसे कैसे पता चलेगा कि इस देश के अंदर, इस राज्य के अंदर उसको ग्रोथ मिलेगा। यस दोस्तों, उसको जो किसी भी देश का अगर ग्रोथ देखना है तो हम उसके इकोनॉमी का ग्रोथ को पता उसकी जीडीपी से लगा सकता है। यस दोस्तों, आज हम जीडीपी के बारे में बात करने वाले हैं। किसी भी देश की इकोनॉमी अच्छी है वो उसकी जीडीपी से पता चलता है दोस्तों। तो हम अलग-अलग रीजन की, वर्ल्ड की जीडीपी और अलग-अलग देशों की जीडीपी के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। तो चलो आइए देखते हैं क्या जीडीपी है, क्या थी और आने वाले समय में क्या प्रिडिक्शन किया है आईएमएफ ने। तो चलो अब हम देखते हैं जीडीपी के बारे। तो दोस्तों, यहाँ पर हमें जो आईएमएफ के द्वारा रिलीज किए गए वर्ल्ड के जो economic data है, यानी कि वर्ल्ड की जीडीपी की जो हमें दिखाई दे रहा है कि 2022 में वर्ल्ड की जीडीपी थी 3.54% का ग्रोथ था, जबकि 2023 में उसका अनुमान है कि वर्ल्ड की जो जीडीपी रहने वाली है 2.8% और आने वाले 2024 में उनका मानना है कि 3% रह सकती है। इसके अगेंस्ट अगर हम एडवांस इकोनॉमिक है, उस उन एडवांस इकोनॉमिक कंट्रियों का जो ग्रोथ है वो उसको मानना है कि 2.7% रहा है 2022 तक, और आने वाले 2023 में उसको मानते हैं कि 1.3% दे सकता है और 2024 तक 1.4%। इसी तरह इमर्जिंग और डेवलपमेंट इकोनॉमिक जो है उसका ग्रोथ 2022 में 4% का रहा है और 2023 में उन लोगों का मानना है कि 3.9% दे सकता है और आने वाले 2024 तक 4.2%। यानी कि आईएमएफ का मानना है कि ग्लोबल जो वर्ल्ड के मुकाबले डेवलपिंग और इकोनॉमिक जो कंट्री है, जो इकोनॉमिक इमर्जिंग मार्केट है, उसका ग्रोथ अच्छा रहेगा और वर्ल्ड, वर्ल्ड के मुकाबले एडवांस इकोनॉमी का ग्रोथ थोड़ा कम रहेगा, ऐसा मानना है। अब, अब हम देखेंगे अलग-अलग रीजन से। रीजन में जाके यूएस के अंदर 2022 के अंदर 2.1 परसेंट का जीडीपी था, जो कि आने वाले 2023 में उसका मानना है कि 1.6 परसेंट और 2024 में 1.1 परसेंट देख सकते। इसी तरह यूरो के अंदर 3.5 परसेंट दो में जो जीडीपी था, वो आने वाले 2023 में 6.8 परसेंट का ही ग्रोथ मानते हैं और 2024 में 1.4 परसेंट। इसी तरह Middle East, emerging and developing Asia, Africa और लैटिन अमेरिका, यहाँ पर अलग अलग जीडीपी का जो फिगर दिया गया है दोस्तों। तो 2000 मतलब सबसे ज्यादा कहाँ पर है ये हम आगे देखने का प्रयत्न करते हैं। देख लो अलग अलग राज्य में क्या था। तो चलो इससे पहले अगर हम बात करें कि पूरे वर्ल्ड का दो 1991 से 2028 तक का जो हम आईएमएफ का जो एक अनुमान है, तो यहाँ में क्या दिखाई दे रहा है दोस्तों कि पूरे वर्ल्ड का अगर हम देखें तो 1991 से 2000 तक का अगर हम देखें तो जो जीडीपी के जो जीडीपी जो एक रेंज थी वो 5 परसेंट से लेके थ्री टू पॉइंट फाइव परसेंट के बीच में थी। लेकिन उसके बाद देखिए 2010 के बाद हमें जो जीडीपी दिखाई दे रही है दोस्तों वो 4 परसेंट के 3 परसेंट के बीच में, और जो हमें जो 6.3 परसेंट दिखाई रहा है ये कोविड की वजह से जो गिरावट आई थी वो उसकी वजह से हमें यहाँ 6.3 परसेंट। बाकी अगर हम देखें तो पूरे इसके अंदर 4 परसेंट के 3 परसेंट तक ही वर्ल्ड वर्ल्ड की जीडीपी रहती है। आने वाले 2023 में 2.8 परसेंट का जीडीपी का रहने का अनुमान है और 2028 तक ये 3 परसेंट रह सकता है, ऐसा आईएमएफ का मानना है। अब हम अलग अलग रीजन के बारे में देखिए कि दो कोविड के पहले 2019 में सबसे अच्छी जीडीपी किसकी थी। देखिए दोस्तों यहाँ पर हम इमर्जिंग एंड डेवलपिंग एशिया की जीडीपी देखें तो 2019 में 5.2 परसेंट थी और 2021 के बाद इसी तरह एशिया पैसिफिक की 4.1 परसेंट थी, इमर्जिंग मार्केट की 3.6 परसेंट थी दोस्तों, अफ्रीका की 3 परसेंट, मतलब अच्छी जीडीपी ये जो इमर्जिंग और डेवलपिंग इकोनॉमी की उसकी थी और आ, कम किसकी थी तो यहाँ एडवांस इकोनॉमी की 1.7 परसेंट थी, इमर्जिंग एंड डेवलपिंग यूरोप की 2.5 percent, मिडल ईस्ट 0.4 परसेंट, यानी कि दो परसेंट के नीचे ही थी। इसी तरह जो हमें 2021 में जो दिखाई दिए यार, वो जो कोविड की वजह से पूरी इकोनॉमी में जो डिग्रोथ आया था लॉकडाउन की वजह से, तो इसकी वजह से हमें ज्यादा दिखाई दे रही है। लेकिन 2022 से नॉर्मल हो गया तो 2022 की जो अगर हम देखें तो वर्ल्ड की 3.4 परसेंट जीडीपी आई है, इमर्जिंग एंड डेवलपिंग एशिया की 4.4 परसेंट, एशिया पैसिफिक की 4 परसेंट और इमर्जिंग एंड डेवलपिंग इकोनॉमी की 4 परसेंट। यानी कि अच्छी जीडीपी हमें इकोनॉमिक और इमर्जिंग डेवलपिंग जो कंट्री है वहीं की हमें अच्छी दिखाई दे रही है, लेकिन कम जीडीपी कहाँ की दिखाई दे रही है दोस्तों? यहाँ यूरोप की देखिए बात हो, एडवांस इकोनॉमी की 2.7 परसेंट, वेस्टर्न हेमिस्फीयर जैसे ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड देखिए तो यहाँ की जो जीडीपी है वो हमें कम दिखाई दे रही है। यानी कि हम ये मान सकते हैं कि जो इमर्जिंग और डेवलपिंग कंट्री है वहां और एशिया की जो एशिया पैसिफिक है वहां की जो रीजन है वहां पर ग्रोथ अच्छा दे सकता है। तो इसी के मुकाबले आईएमएफ ने 2023 का जो अनुमान लगाया है उसका अनुमान है कि इमर्जिंग डेवलपिंग एशिया की जो जीडीपी है 2023 में 5.3 परसेंट दे सकती है, एशिया पैसिफिक भी 4.4 रह सकती है, लेकिन कम किसकी रहेगी दोस्तों? तो एडवांस इकोनॉमिक की 1.3 परसेंट, इमर्जिंग यूरोप की जो 1.2 परसेंट, यूरोपियन जो यूनियन है उसकी 0.7 परसेंट, तो मतलब यूरोप की इकोनॉमी इतनी ग्रो नहीं कर सकती ऐसा मानना है। अगर हम इसी तरह देखें आने वाले 2024 का जो अनुमान लगाया है आईएमएफ ने वो भी इमर्जिंग कंट्री का ही लगाया है कि उसमें भी 5.1 परसेंट, एशिया पैसिफिक भी 4 परसेंट। तो यहाँ पर जो 2028 का जो अनुमान लगाया है तो ये हमें यहाँ दिखाई दे रहा है कि मतलब कि आने वाले समय में जो ये एफ I I और डी I I और हाई नेटवर्थ इन्वेस्टर ये इकोनॉमिक जहां पर डेवलपिंग इमर्जिंग के अंदर वो निवेश कर सकते हैं ऐसा हम मान सकते हैं। तो अब हम देखते हैं दोस्तों कि ये जो रीजन है उसमें कौन से कौन से देश में क्या हो रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इंडिया की इकोनॉमी की अगर देखें तो 2019 में जो उसकी जीडीपी थी 3.9 परसेंट थी दोस्तों। जब कोविड आया तो उसकी 5.8 परसेंट गिरावट आई और जो 21 में जो कोविड की वजह से जो हमें ग्रोथ दिख रहा है वो 9.1 परसेंट का, लेकिन 2022 में हमें नॉर्मल कंडीशन के अंदर अगर हम देखें तो इंडिया की जीडीपी 6.8 परसेंट आई, यानी कि जो 3.9 परसेंट थी उससे अच्छी आ गई जीडीपी। देखो दोस्तों, तो आईएमएफ का मानना है कि 2023 में वो 5.9 परसेंट, तो कम किसकी आई देखो यहाँ जर्मनी की 1.8, रशिया की माइनस टू पॉइंट वन दो हजार बाईस में जीडीपी दिखाई दे रही। तो यहाँ पर यूके, जर्मनी और फ्रांस जैसी जो देश है उसकी जीडीपी कम आ रही है वर्ल्ड के मुकाबले, जबकि हम इंडिया, चाइना और यूएस की जीडीपी अच्छी आ रही है। यहाँ पर वर्ल्ड की जीडीपी के कंपेरेटिवली। तो आने वाले समय में 2023 में भी इंडिया की जीडीपी आईएमएफ ने 5.9 परसेंट की रखी है दोस्तों, और 2028 तक उसने 6 और 6 से ऊपर की जीडीपी का अनुमान रखा है। तो कम जीडीपी किसकी आने वाली, तो हम ये इससे ये पता लगा सकते हैं कि जो इमर्जिंग डेवलपिंग कंट्री है उसकी, इसमें इंडिया और चाइना की जैसी जो कंट्री है वहां पर ग्रोथ हो सकता है दोस्तों, ये आईएमएफ का मानना है। तो कम कहां पर, रशिया, यूके, जर्मनी जैसी कंट्री है उसमें वर्ल्ड के भी बहुत कम जीडीपी रह सकती है, ऐसा अनुमान है। तो अगर हमें इन्वेस्ट करना है तो हम इंडिया और चाइना जैसी कंट्रियों में इन्वेस्ट फॉरेनर्स आके करेंगे, ये हम पता, हम ऐसा अनुमान लगा सकते हैं ये डेटा के मुकाबले। अगर हम देखें कि इंडिया का ग्रोथ रह सकता है, ऐसा क्यों, इसका भी और प्रमाण है। देखिए कि जो आने वाले जो अभी जो बजट से पहले जो इकोनॉमिक सर्वे आया था, तो इकोनॉमिक सर्वे के अंदर भी फिजिकल डेफिसिट से धीरे धीरे इंडिया का कम हो रहा है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, आईआईपी का जो डेटा है वो भी अच्छा आ रहा है दोस्तों, सर्विसिंग का ग्रोथ रेट वो भी बढ़ रहा है, एग्रीकल्चर एक्टिविटी वहां पर भी जो यहाँ पर, और इन्फ्लेशन धीरे धीरे काबू में है। तो ये जो सारे फैक्टर है, इसके अलावा अगर एक और भी फैक्टर का अगर हम बात करें कि जो इंडिया के जो अभी दो हजार तेईस चौबीस का जो बजट आया था उसके अंदर भी गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे स्टेप्स लिए, यानी कि कैपेक्स को बढ़ावा दिया है। तो कैपेक्स बढ़ाया है तो कैपेक्स जब बढ़ेगा तो ग्रोथ इकोनॉमी के अंदर पैसा आएगा और ये इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए बहुत इकोनॉमी को बढ़ावा मिलेगा। तो ये जो स्टेप्स लिए है गवर्नमेंट ने, हमें पता है दोस्तों, मंथ जीएसटी जो हमारी सबसे बड़ी month on month higher to higher आई है। तो ये जो स्टेप्स है इसके अंतर्गत ये सब चीजों को ध्यान में रखते हुए हमारी इंडियन इकोनॉमी अच्छी रह सकती है, उसका जीडीपी का ग्रोथ आ सकता है। इसके अगर हम देखें दोस्तों कि ये जो था वो रियल जीडीपी था, अगर हम करंट प्राइस से भी अगर हम देखें तो जीडीपी ये करंट प्राइस से के अगर हम देखें कि आज के मुकाबले करंट प्राइस से अगर हम कंपैरिजन कर दें तो जीडीपी कौन सी क्या है, तो अगर हम करंट प्राइस से देखें तो 2022 में ये 100 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी है वर्ल्ड की, और 2023 में 105.6 यूएस ट्रिलियन, ट्रिलियन यूएस डॉलर रह सकती है। और हमारे इंडिया की जो जीडीपी है 2022 में 3.4 ट्रिलियन यूएस डॉलर है जो कि हमारा मोदी जी का लक्ष्य है कि 2028 तक उसको 5 ट्रिलियन तक ले जाना है। तो ये आईएमएफ ने भी ऐसा अनुमान लगाया है दोस्तों। इसी तरह अगर हम देखें तो चाइना की जो 18.1 ट्रिलियन यूएस डॉलर है वो 2023 में 90.4 यूएस डॉलर ट्रिलियन रह सकती है। तो ये हम करंट प्राइस से इन्फ्लेशन के जोड़ने के बाद की जो रियल जीडीपी है इसका हम यहाँ पर हमने दर्शाया है दोस्तों। तो हम जो 3.4 पर ट्रिलियन की जीडीपी को मोदी जी का जो सपना है 5 ट्रिलियन, और तो हम जो ये स्टेप्स ले रही है ये लगता है कि वहां पर धीरे धीरे पहुंच सकती है दोस्तों। तो ये था हमारा जीडीपी का कि भाई दोस्तों कहां पर हमें इन्वेस्ट करना है, किस जगह पर हमें जहां पर जीडीपी का ग्रोथ है, तो हम ये चीजों को मानते हुए हम उस जगह पर डेफिनेटली निवेश, मतलब हमारा इंडिया के अंदर हम निवेश कर सकते हैं। और दोस्तों अब ये बात आएगी कि इंडिया में कौन से सेक्टर में निवेश करना है, तो इसके लिए हमारे नेक्स्ट जो हमारे जो मित्र, जो हमारे पार्टिसिपेंट, हम जो सब ग्रुप में मिलते, तो हमारे जाहिद सर और डॉक्टर पोंकिया सर वो अलग अलग इंडेक्स के बारे में रिसर्च कर रहे हैं कि भाई कौन सा इंडेक्स कंपेरेटिवली ग्रोथ कर रहा है, तो इसका भी हमें आपको लोगों को एक डिटेल्स में स्टडी मिलेगा। इसके लिए प्रॉफिट फैमिली से जुड़े रहिए दोस्तों। मैं प्रॉफिट फैमिली ही में से जुड़ा हूँ। मैं पीयूष सर का धन्यवाद करूंगा कि इसने मुझे ये मौका दिया। इसके बाद कौन सी कंपनी में निवेश करना है, इसके लिए अमोल जी और पार्था सारथी जी जैसे हमारे जो दोस्त दोस्त है वो भी अलग रिसर्च करके आपके सामने लाएंगे। तो डेफिनेटली दोस्तों आप प्रॉफिट की इस हर एक एपिसोड के जुड़े रहिए, तो आपको इंडिया में कौन से सेक्टर में कौन सी कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे तो आने वाले समय में आपको अच्छा ग्रोथ मिलेगा, ये आपको डेफिनेटली मिलेगा। Thank you Piyush sir, thank you, जय हिंद।